हेलो दोस्तों स्वागत एक बाद फिर से मेरे चैनल में और मैं हूँ डॉक्टर अर्शद और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वैक्सीन लगने से पहले आपको क्या करना चाहिए तो अगर आपके अभी तक वैक्सीन नहीं लगी है और आपका जल्दी वैक्सीन लगवाने का पिलान है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपर्टेंट होने वाली है तो इस वीडियो में मैं इसे चार पॉइंट के बारें बात करूँगा जिनका आपको जानना और करना बहुत ज़रूरी है तो शुरू करते हैं नमबर वन 19 साइड एफेक्ट आपको पता होना चाहिए कि वैक्सीन के कौन से साइड एफेक्ट नॉर्मल है कौन से साइड एफेक्ट नॉर्मल नहीं है जिससे आपको कोई परेशानी नहीं हो बहुत सारे लोगों को मैं देख रह तो इस जहां पर रेटनेस या थोड़ा पेन हो जाता है ठोटली नॉर्मल है बर्षते सिखाई कर सकते हैं काफी होगा दूसरा वैक्सिन का साइट एफक्ट है माइल्ड फीवर विद चिल्स तो चिल्स थोड़ी कपकपी लग सकती है ठन लग सकती है और हलका फीवर हो सकता है याद रखें फीवर हमेशा low grade होता है वैक्सिन का और दो से या तीन दिन में ठीक हो जाता है तो अगर फीवर आपका high grade है बहुत ज्यादा फीवर है 102 या उस से ज्यादा फीवर है और फीवर तीन से चार दिन पांस दिन हो गया है फीवर को तो तब आपको थोड़ा थोड टेट तो वैक्सिन का फीवर लोग्रेड होता है दो से तीन दिन में ठीक हो जाता है और कुछ साइड एफेक्ट हैं जिससे हेड़क हो सकती है बोडी एक हो सकता है जोईन पएन मसल्स पैन यह सब भी आपको देखने को मिल सकता है और साथ ही आपको थोड़ी थकावत महसूस हो सकती है तो कोई गबराने की बात ने इस टोड़ी नॉर्मल आफ्टर गेटिंग द वेक्सिम नमबर टू प्रिपेर यूर थिंक्स तो कुछ चीजे हैं जो कि आपको वेक्सिनेशन सेंटर जाने से पहले प्रिपेर करनी चाहिए जैसे कि एक अच्छा सा मास्क आपका मास कुछ ऐसा हो तो बैटर होगा सम्थिंग लाइक दाट इस एन 95 मास्क सो अगर ऐसा नहीं हो तो सर्जिकल मास्क भी चल सकता है कुछ ऐसा बट मेक्शूर कि आपके मास्क में वायर ज़रूर हो यह वायर जो की मास्क के ऊपर होती है यह बहुत ज़रूरी है क्योंकि यह ना के ऊपर मास्क को एक एसी शेप सब्सक्राइब देती है जिसे की एर पास नहीं होती ना कि आस पास से तो इसका वायर का होना बहुत ज़रूरी है कप्ड़े का मास्क ना ही यूज़ करे तो अच्छा होगा लेकिन अगर यूज़ करना है तो उसके साथ सर्जिकल मास्क आप एड़ कर सकते हैं तो तब भी जाद अच्छे से काम कर सकते हैं, तो ना मास्क, फिर आप अपने साथ हैंड सेनि टाइजर रखें, क्यूंकि आप एक पबल्लिक प्लेश में जा रहे हैं, जहां पर बहुत सारे लोग आने वाले हैं, तो आप इधर उधर सरफेस टच करेंगे, तो बेटर होगा, कि आप अप आपने साथ हेंड सेनिटाइजर रख ले और अपने हाथ सेनिटाइज करते रहें वियर लूज और शॉर्ट स्लीव क्योंकि आपको जो वैक्सिन देंगे वो डेल्टोइड मसल्स में दी जाएगी तो कुछ ऐसे कपले पहने जिनकी स्लीव आसानी से रोल अप की जा सके तीसर राज से याप हेल्दी मील लें वैसे तो आपको डेली खाना चाहिए लेकिन इस राध का डिनर आप मिस ना करें और हेल्दी होना चाहिए जाधा ओली जंग फूर्य फ्राइट फूर्ट ना लें तो आपका मील में जाधे से जाधा फाइबर्स विटामीन्स और सारे के लिए कुछ ऐसा अनहेल्दी ना लें शुगर अवोइट करें जितना जाधा हो सके क्योंकि शुगर इंफ्लामेशन को बढ़ाती है और आप चाहेंगे कि आपको वैक्सीन जो लगी वह अच्छे से रेस्पॉंस दे एंटिबोडी आपकी बोडी में बना दे जिससे कि आ गर आप से फहले और आपके बाद भी तो जब आप खाली पैट होते हैं तो आपकी इम्मुनिटी बहुत ज्यादा हुती है और उस टाइम पर इंफक्शन होने के चांसे बहुत ज्यादा होते हैं तो खाली पैट वैक्शिनेशन सेंटर कभी नहीं जाएं और साथ हमें प क्योंगी एल्कोहल डिहाइडरेशन करा देती है और डिहाइडरेशन से जो वैक्सीन के साइड एफेक्ट है और ज्यादा बढ़ जाएंगे तो बहतर होगा आप दो से तीन दिन पहले एल्कोहल लेना बंद कर दें and of course don't forget to avoid the smoking fourth and last point है cancel your vaccination appointment appointment यस मानलिया आप एकदम हेल दिये और आपने वैक्सीन के appointment बुक कर लिये लेकिन जैसे वैक्सीन लेने का दिन पास आता है आपको कोविड हो जाता है या कोविड के symptoms आ जाते हैं तो ऐसी condition में आप तुरंत अपने जो वैक्सीन के appointment उसको cancel कर दें क्यूंकि आप नहीं चाहेंगे कि अगर आपको कोविड है या कोविड के symptoms हैं तो आप पब्लिक प्लेस में जाके infection को ज़्यादा फेला तो बेटर होगा कि आप तुरंत अपने appointment cancel कर दें अगर आपको कोविड हुआ भी है या symptoms है तो आपकी बोड़ी में antibodies वैसे ही बन जाएगी कोविड के जिनकी life approximately three month होती है क्योंकि आप नहीं चाहोगे कि बोड़ी कोविड-19 से fight कर रही है और आप vaccine लगवा कि immune system का काम और ज्यादा बढ़ा दो तो बैटर होगा कि आप vaccine को भी avoid कर दें और तीन महिने बाद vaccine लगवा लें तो दोस्तों इसके साथ हम वीडियो को यहीं खत्म करते हैं और next वीडियो में हम बात करेंगे कि vaccine लगने के बाद आपको क्या खाना चाहिए जिससे की vaccine अच्छे से काम कर सके और आपको vaccination का ज़्याद से ज़्यादा हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और bell icon को प्रेस कर दीजे क्योंकि जब भी वीडियो आएगा आपको notification मिल जाएगा और आप वीडियो